जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे हैं दोस्तों? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube platform zainul creation bbk में। दोस्तों आज हम आपसे Evs में पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत पक्षियों के बारे में दोस्तों चर्चा करेंगे, जो कि आपकी CTET की परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण साबित होगा। दोस्तों क्या होगा? अति महत्वपूर्ण साबित होगा। आइए दोस्तों हम इसमें जंतुओं के बारे में पहले जान लेते हैं। जंतुओं के बारे में जानते हैं दोस्तों। लिखा हुआ है जैसे कि प्रारंभिक स्तर पर जीवों का वर्गीकरण कीड़े, पक्षियों, रेंगने वा, वाले व स्तनधारियों के रूप में किया जाता है। इन्हें ही दोस्तों क्या कहते हैं? इन्हें ही दोस्तों जानवर कहते हैं। क्या कहते हैं? इन्हें ही मित्रों जानवर कहते हैं। ठीक बात है। आइए जानवर के बारे में हमने जान लिया। आज का आपका अपना टॉपिक है पक्षियाँ। क्या है दोस्तों? पक्षियाँ। दोस्तों CTET के पेपर में पक्षियों से संबंधित सवाल आना ही आना तय है। लिखा हुआ है पक्षियों द्वारा बनाए जाने वाले घोंसले, जिसमें हम घोंसलों के बारे में जानते हैं कि कौन सी पक्षी किस प्रकार से घोंसला बनाता है। दोस्तों पहले पक्षी का नाम है इंडियन रॉबिन बर्ड, जिसको हम लोग आम बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं? कलचिड़ी कहते हैं। दोस्तों क्या कहते हैं? कलचिड़ी। यह जो है दोस्तों किस प्रकार से अपना घोंसला बनाती है? यह पत्थरों के बीच, किसके बीच? पत्थरों के बीच में। यह पत्थरों के बीच में मुलायम घोंसला बनाती है। ठीक है, जब घोंसला बनाती है तो यह किसी न किसी चीज़ों का प्रयोग करती होगी, तो टहनी का यूज़ करती है, जड़ें यूज़ करती है, ऊन यूज़ करती है, बाल और रुई का प्रयोग करते हुए दोस्तों घोंसला बनाती है। आपसे यदि पूछा गया कि कौन सा पक्षी पत्थरों के बीच में मुलायम घोंसला बनाता है दोस्तों, तो आप बता देंगे कि कलचिड़ी जो है वह मुलायम घोंसला पत्थरों के बीच में इस प्रकार से बनाती है। आइए दोस्तों आगे समझते हैं। आपका दूसरे पक्षी का नाम है कौवा। क्या लिखा हुआ है दोस्तों? कौवा। दूसरा पक्षी है कौवा। आप सभी जानते हैं बहुत ही चालाक पक्षी होता है कौवा। यह अपना घोंसला पेड़ की सबसे ऊंची डाल पे बनाता है। ठीक है, यह अपना घोंसला कहाँ बनाता है? पेड़ की सबसे ऊंची डाल पे। कहाँ पे बनाता है? सबसे ऊंची डाल पे घोंसला बनाता है। ठीक बात है दोस्तों, कहाँ बनाता है? पेड़ की सबसे ऊंची डाल पे घोंसला बनाता है। दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है कौवे के जो घोंसला होता है मित्रों, उस घोंसले में तार व टहनियाँ होती हैं। यह क्या करता है? यह तार को टुकड़े ढूंढता है और टहनियों को ढूंढता है और उन्हीं के माध्यम से कौवा घोंसला बनाता है। आप सभी जानते हैं कि कौवे के घोंसले में जो है कोयल कौन अंडा देती है? कोयल अंडे देती है। ठीक है, क्योंकि कोयल कौवे से ज़्यादा चालाक होती है और कौवे के घोंसले में कोयल अंडा दे देती है। सामने देख सकते हैं आप, ये देखिए कौवे का घोंसला बना हुआ है जो कि पेड़ की सबसे ऊंची डाल पे बना है, तार व टहनियों से बनाता है। कौवे के घोंसले में कौन अंडा देती है? तो कोयल अंडा देती है दोस्तों। आइए कौवे के बारे में आप जान चुके होंगे।
सामने लिखा हुआ है दोस्तों, तीसरी चिड़िया कौन सी है? दर्जिन चिड़िया। कौन सी चिड़िया दोस्तों? दार्जिन चिड़िया। आइए इसके बारे में समझते हैं। यह क्या करती है दोस्तों? यह नुकीली चोंच से पत्तों में छेद कर सीकर घोंसला बनाती है। कौन घोंसला बनाती है? सीकर घोंसला बनाती है। लिखा है यह अपने नुकीली चोंच से पत्तों में छेद कर सीकर घोंसला बनाती है। मतलब पत्तों में छेद करती है फिर उनको सिलती है दर्जी की तरह। इसलिए इसको दोस्तों क्या कहते हैं? इसीलिए इस पक्षी को दार्जिन चिड़िया कहते हैं, क्योंकि ये पत्ती को पहले छेद करती है, फिर उसको सिलती है, फिर उससे घोंसला बनाती है। जैसे कि इसने यहाँ पे देखिए छेद किया है, फिर इसको यहाँ पे इसने सिल दिया है। जब छेद किया और सिला तो इसलिए इस पक्षी का नाम दोस्तों क्या हो गया? इस पक्षी का नाम हो गया, क्या नाम हो गया? दार्जिन चिड़िया। कौन सी चिड़िया मित्रों? दार्जिन चिड़िया, क्योंकि दर्जी के समान इसने अपने घोंसले का निर्माण किया है। आइए दोस्तों आगे समझते हैं। लिखा हुआ है वीवर पक्षी। कौन सा पक्षी मित्रों? वीवर पक्षी। अच्छा, वीवर पक्षी लिखा है। लिखा है वीवर पक्षी नर घोंसला बनाता है तथा मादा उसी से उसे चुनती है। मतलब क्या है? वीवर पक्षी जो होता है, माने कि जो उसका नर होता है, वीवर पक्षी जो नर होता है दोस्तों, वह घोंसला बनाता है तथा मादा उसी से उसे चुनती है। मतलब कि जैसे किसी नर वीवर पक्षी ने घोंसला बना दिया तो अब उसके घोंसले की जांच जो करती है वो मादा वीवर करती है। कौन करती है? मादा वीवर। यदि उस मादा वीवर को उस नर वीवर के द्वारा बनाया गया घोंसला अच्छा लगता है तो वह उस नर वीवर को दोस्तों अपना साथी के रूप में मित्रों चुन लेती है। क्या करती है? उसको चुन लेती है। आइए दोस्तों आगे समझते हैं। फाख्ता पक्षी। कौन सा पक्षी? फाख्ता पक्षी। आमतौर पे ये कबूतर की तरह दिखता है। फाख्ता पक्षी, इसे इंग्लिश में हम लोग डॉ बर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं मित्रों? डॉ बर्ड। लिखा है कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी के मेड़ में अपना घोंसला बनाती है। ठीक है, किसमें घोंसला बनाती है? कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी के मेड़ में अपना घोंसला बनाती है। जैसे ये फाख्ता है, या आप देख सकते हैं कैक्टस का पेड़ है, इसके बीच में यह अपना घोंसला बनाती है। यदि पूछा आपसे कौन सा पक्षी ऐसा है जो कैक्टस में अपना घोंसला बनाता है, तो आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? आपका सही जवाब होगा फाख्ता पक्षी। ठीक है दोस्तों, आइए आगे समझते हैं। छठी चिड़िया का नाम दोस्तों क्या लिखा हुआ है? छठी चिड़िया लिखा है गौरैया और कबूतर पक्षी। कौन सा पक्षी? गौरैया और कबूतर पक्षी। सामने लिखा है दोस्तों पहला पॉइंट क्या कहता है? पहला पॉइंट कहता है गौरैया आमतौर पर घर के आसपास घोंसला बनाती है। कहाँ पे घोंसला बनाती है? घर के आसपास घोंसला बनाती है। आप लोग अपने देख सकते हैं कि घरों में गौरैया चिड़िया आती है, रेड कलर की होती है, ब्राउन कलर की, अलमारी के पीछे बना सकती है, छत पर या आईने के पीछे बना लेती है। कबूतर जो होते हैं, कौन सा पक्षी पूछेगा जो है पुराने मकान या खंडहरों में अंडा देता है? तो दोस्तों आपका जवाब क्या होगा? आपका सही जवाब होगा मित्रों क्या होगा? कबूतर। पुराने मकान में कौन अंडा देता है? तो कबूतर देता है। कौन देता है मित्रों? कबूतर देता है।
ठीक बात है। जैसे सामने आप देख सकते हैं गौरैया पक्षी ने घरों में घोंसला बना रखा है और पुराना मकान का खंडहर है। इसमें ये देखिए कबूतर बैठा हुआ है। क्या बैठा है दोस्तों? कबूतर है। ये क्या है? गौरैया है। दोस्तों आगे आपका लिखा है बसंत गोरा पक्षी। कौन सा पक्षी? बसंत गौरी पक्षी। बसंत गौरी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? बसंत गौरी बोलते हैं। ठीक है मित्रों, बसंत गौरी पक्षी। ठीक बात है। लिखा है पेड़ के तनों में गहरा छेद बनाकर अंडे करती है। जैसे कि यह पेड़ का तना है, इस पेड़ के तने में देखिए गहरा छेद किया है इस पक्षी ने। इस पक्षी ने यहाँ पे गहरा छेद किया है और उसमें अपना घोंसला बनाया है, जिसके अंतर्गत इसके बच्चे दिखाई पड़ रहे हैं। मित्रों, पेड़ के तनों में गहरा छेद कौन सा चिड़िया करती है? तो बसंत गौरी करती है। आइए आठवें नंबर पे लिखा हुआ है दोस्तों शक्कर खोरा पक्षी। कौन सा पक्षी मित्रों? आठवें नंबर पे लिखा है शकर खोरा पक्षी। ठीक है, शकर खोरा पक्षी। अब लिखा है यह पेड़ या झाड़ी की डाली में लटकता घोंसला बनाता है। यानी शकर खोरा जो है लटकता हुआ घोंसला किस प्रकार से बनाता है? ये देखिए लटकते हुए घोंसले बने हैं पेड़ की डाली में, आपको दिख रहे हैं घोंसले। यह लटकता हुआ घोंसला बनाता है। ठीक है, और इसमें रुई, सूखे पत्ते व कपड़ों के चीथड़े होते हैं। क्या होते हैं? यह ढूंढ ढूंढ के किस किस का प्रयोग करता है? रुई का प्रयोग करता है, सूखे पत्तों का प्रयोग करता है और कपड़ों का प्रयोग करता है। इन सब के प्रयोग से यह कैसा घोंसला बनाता है दोस्तों? तो यह कैसा घोंसला बनाएगा? लटकता हुआ। इस प्रकार से लटकता हुआ घोंसला बना देता है। ठीक है, कौन सा पक्षी लटकता हुआ घोंसला बनाता है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा शकरकोरा पक्षी लटकता हुआ घोंसला बनाता है। समझे दोस्तों? आइए आगे नवा पक्षी के बारे में जानते हैं। आपका नाइन नंबर का पक्षी क्या है? उल्लू। आप सब जानते हैं कि रात में इसको दिखाई देता है। तो यह अगर रात में दिखाई देता है मित्रों, तो यह कैसा पक्षी है? यह रात्रिचर प्राणी है जो गर्दन पीछे तक, यानी कि कितने डिग्री पीछे तक 360 डिग्री घुमा सकता है। उल्लू जो है अपनी गर्दन को कितने डिग्री घुमा सकता है? उल्लू अपने गर्दन को दोस्तों 360 डिग्री तक घुमा सकता है। देखिए सामने उल्लू का चित्र बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, रात्रिचर है, अपने गर्दन को 360 डिग्री तक घुमा सकता है। आइए दोस्तों हम दसवीं पक्षी यानी कि मैना के बारे में जानते हैं। मैना पक्षी क्या कहती है दोस्तों? मैना पक्षी के बारे में लिखा है रेगिस्तान में मैना चिड़िया पाई जाती हैं। ठीक है, मैना चिड़िया पाई जाती हैं। मैना अपनी गर्दन को झटके से पीछे कर लेती है। कहाँ पाई जाती है? तो रेगिस्तान में पाई जाती है। और क्या करती है? झटके से गर्दन को पीछे करती है। यही दो पॉइंट्स हैं मैना के बारे में अति इंपॉर्टेंट। ये देखिए मैना है, रेगिस्तान में पाई गई, झटके से अपने गर्दन को पीछे कर लिया। ठीक, बगुला पक्षी। कौन सा पक्षी मित्रों? बगुला पक्षी।
बगुला पक्षी लिखा हुआ है। बगुला पक्षी जो है क्या करता है दोस्तों? बगुला पक्षी के बारे में जानते हैं। लिखा है, बगुला भैंस पर बैठकर उसे कीड़ों को खाता है, यानी कि भैंस की पीठ पर बगुला बैठा हुआ है। ये देखिए, जैसे कि दिख रहा है, भैंस की पीठ पे बगुला बैठा है और जो भैंस की पीठ में कीड़े होते हैं या छोटे-छोटे जीव पाए जाते हैं उनको खाता है। ठीक है, इससे होता क्या है? इससे होता यह है कि भैंस को कीड़ों से छुटकारा मिलता है और बगुले को भी भोजन मिल जाता है, दोनों का काम हो जाता है। भैंस या की पीठ पे आया बगुला, उसने उसके कीड़ों को खाया तो भैंस को कीड़ों से मुक्ति मिल गई और बगुले का पेट भी भर गया दोस्तों। ठीक है, आइए एक एक करके प्रश्नों के बारे में जानते हैं। जैसा कि आपने अब तक पढ़ा उसी के में से क्वेश्चन पूछेंगे हम आपसे और आप उसका स्वयं ही सही सही उत्तर देंगे दोस्तों। पहला क्वेश्चन क्या लिखा है? पहला क्वेश्चन लिखा है, नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है? तो हमने अभी आपको क्या बताया, कौन सा पक्षी झटके से गर्दन आगे करता है? उल्लू करता है क्या दोस्तों, कौवा करता है कि बसंत गौरी की मैना? तो उल्लू तो दोस्तों 360 डिग्री करता है। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? मैना। कौन करता है झटके से गर्दन आगे पीछे? तो झटके से गर्दन कौन आगे करता है दोस्तों? तो मैना करती है। ठीक है, आइए दूसरे क्वेश्चन को समझते हैं। दूसरा क्वेश्चन दिया है, कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है? यहाँ पे फिर से क्वेश्चन दोस्तों रिपीट हो गया है, तो इसका उत्तर क्या है? मैना। लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी काफी हद तक अपनी गर्दन को पीछे घुमा सकता है? तो कौन सा पक्षी काफी हद तक घुमा सकता है? तो दोस्तों इसका उत्तर क्या था? उल्लू था, क्योंकि उल्लू सबसे ज्यादा गर्दन अपनी घुमाता है। और कितने डिग्री घुमाता है दोस्तों? 360 डिग्री तक अपनी गर्दन को घुमा सकता है। ठीक बात है दोस्तों, आइए आगे चौथे क्वेश्चन को समझते हैं। चौथा क्वेश्चन क्या कहता है? चौथा क्वेश्चन लिखा है और चौथा क्वेश्चन बता रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी मरे हुए जानवरों को खाकर पर्यावरण को स्वच्छ रखता है? तो कौन सा पक्षी मरे हुए जानवरों को खाकर पर्यावरण को स्वच्छ रखता है? गिद्ध खाता है कि चील की कौवा की मैना? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? इस प्रश्न का सही उत्तर है गिद्ध। गिद्ध खाता है मरे हुए जानवरों को दोस्तों। पांचवा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन क्या लिखा है? निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पेड़ों के तनों में छेद करके छिपे कीड़ों को खाता है? दर्जन चिड़िया की कठफोड़वा की मैना की कौवा? दोस्तों दर्जन चिड़िया तो पत्तियों को सी के बनाती थी, कठफोड़वा चिड़िया कौन सी चिड़िया दोस्तों? इस प्रश्न का उत्तर क्या है? कठफोड़वा। आपने सुना है कि लकड़ी के तनों में छेद करता है और उसमें छिपे हुए कीड़ों को खाता है, तो कठफोड़वा इसका उत्तर हो गया मित्रों।
छठा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पत्तों को सी कर अपना घोंसला बनाता है? आप खुद बता सकते हैं, दर्जी की तरह जो चिड़िया है वही चिड़िया दोस्तों जो होगी पत्ती को सिएगी, क्योंकि दर्जी हमारे कपड़ों को सिलता है, तो दर्जिन चिड़िया इस प्रश्न का सही जवाब हुआ। क्या हुआ दोस्तों? सही जवाब हो गया। दोस्तों यहीं पे आपका पक्षियों का टॉपिक जो है मित्रों समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपका पक्षियों से संबंधित कॉन्सेप्ट दोस्तों तैयार हो गया होगा। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।